ये एपिसोड समर्पित है चंद ऐसे टीवी निर्माथा निर्देशक और कलाकारों के नाम जिनका कला से दूर दूर तक कोई संबंथ नहीं आप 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 नचा पाप आप जूबंग माड्संबव रइंड सूब आप आप वादडि नहीं क्यूंप आप इंड से खिर संसी कोई संबंभानी कि यहोज़ adrenaline किल्ट समुदित अपफ जोंधंगर व्लद करowski dolphins कुई लॉप शो डाइडी डाइडी फिर जो कववा आता है उसे ना उसे ना बड़ी प्यास लगती है पानी की तलाश में वोना सबसे पहले उत्तर दिशा में जाता है डूंदता है उसे पानी नहीं मिलता फिर ना फिर ना दक्षिन दी समझाता है उसे वहां भी पानी नहीं मिलता जो वहानी पानी मिलता तो वोना पूरस दिश्या मिलता है क्या उत्तर पूरस पस्चिम लगा रखी है छोटी जी बात को इतना लंबे खेचा जा रहा है पांच मिनट की कहानी को तू आदे घंटे में नहीं समझा सका समय इन अधिक तू बड़ा उकर क्या करेगा आपकी तरा टीवी सीरिल बनाऊंगा डड़ी फ्लॉप हाथ पंड़ जी आप रहने दे आप इस कुंडली से अंधादा लगा रहें जी यह ठीक रहीगा अच्छा बदाईए आपका प्रश्न क्या है दरसल हम दोनों बिजनसमेन हैं मेरी मिठाईयों की दुकान है और इनकी दवाईयों की सिद्ध गनेश मेरे हिसाब से आप दोनों का धन्दा बहुत अच्छा चलता है बिल्कुल जी जो हमारी दुकान की मिठाईयां खाता है इनकी दुकान की दुवाईयां जरूर खाता है तो फिर आप समस्या क्या है पंड़ी जी मैं बताता हूँ दरसल हम दुनों मिलके किसी नए बिजनस में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते है उसके बारे में पूछना था सिद्ध गनेश बई शुक्र और शनी के दशा तो बिल्कुल ठीक है तीसरे में सूर्य और पांचवे में ब्रिस्पती का गोचर है देखे मेरे हिसाब से आप कोई भी काम कीजिए सफलता आपके पांचुमेगी ही पंड़ी यही तो हम पूछना चाहते है कि कौन सा काम शुरू करें वैसे हमारे मैंन में दो तरह के बिजनस है एक तो हम गैस एजनसी के लिए ट्राई कर सकते है दूसरा हमने सुना है कि टीवी सीरिल बनाने का धंदा भी अच्छा है देखे यह सोचना तो आप लोगों का काम है लेकिन एक बात चाहे आप लिख के ले लें बहुत जल्द आपको दौलत, शोहरत और बहुत बड़ा इनाम मिलने वाला है दौलत, शोहरत और इनाम वो परशोटम इसका मतलब हमें टीवी सीरिल ही बनाना चाहिए बास, लेकिन हमें टीवी सीरिल के बार में तो कुछ भी नहीं बता वो अपना दोस्त है न रस्तोगी उपलवान, उसने भी टीवी सीरिल बनाया था अच्छा उसे पता होगा चलो उसे पूछते हैं चलो, ओट गामे टांक पकड़ इसकी अबे धोबी पठका दे धोबी पठका क्या हाला रस्तोगी साब आओ बटी साब, आप यहां कैसे दुकान से फुर्सत मिल गई आपको बटी साब, यह मेरा दोस्त आई पुर्शोतम दुवाईयों की दुकान आई थी वेरी गुड, वेरी गुड गामे, जाके लसी लसी लेखे आ देखते हैं, मारा यार आया है हाँ तो बटी साब, कैसे आना हुआ दरसल हम आपसे एक सला लेने आए थे जरूरी आचाचाँ, आओ तो फिर महीं बैठते हैं आओ, आओ आई आई बैठी आई ए पुर्शोतम जी आप भी बैठी है दरसल हम एक सीरिल बनाना चाहते हैं हमने सुने कि आपने भी एक टीवी सेरिल बनाया था हाँ बटी साब, मैंने भी एक कॉमेडी बनायी थी आपने नहीं देखी एक्चली उन्दों हमारा टीवी खराब था आप जैसे मशूर पहलवान ने टीवी सेरिल बनाया और कॉमेडी बनायी और हम देख नहीं पाये कोई बात नहीं बटी साब, वो किसी ने भी नहीं रेखी क्या मतलब? मतलब ये बटी साब, कि वो अभी टेली कास्ट ही नहीं हुई है क्योंकि टीवी वालों ने थोड़ा मॉडिफाई करने को कहा है कोई अब्जेक्शन लगया था? माइनर अब्जेक्शन था, सीरियल को देख के हसी नहीं आती थी तो फिर आपने क्या किया? हमने सारे सीरियल के पीछे नकली हसी बढ़ दी आइडिया अच्छा, परशोत्म कहीं नोट कर ले या वैसे एक मेरी बात मानो बटी साब आप ये कॉमेडिकर रिस्क नहीं लो तो अच्छा है आप तो कोई ट्रेजेडी बनाओ हाँ, मेरे एक दोस्त है सुरेश बड़ा अच्छा राइटर है ट्रेजेडी का अरे उससे मिलकर तो आपको अपना जीवनी ट्रेजेडी लगने लगेगा हमारा क्या है जी, हम तो ट्रेजेडी भी बना लेंगे पर बात यह है कि हमें सीरिल बनाने के बारे में कोश भी नहीं पता मैं सब को समझा दूँ हूँ आपको पहले आप कानी लिखा कर अप्रूफ तो करा लें उसके बाद कैमरा कहां से लेना है, लाइटेंग कहां से लेनी है मैं सब कोई बता दूँ आपको काफी टाइम लगता है यह है थोड़ा टाइम तो आपको बटी साब निकालना ही पड़ेगा दुकान से अब ललू जी हाँ जब यह बर्फी का थाल खत्म हो रहा है अंदर से और बर्फी उठा के ला अच्छा जी अब ललू अजी एक तो खुगा खत्म होने वाला है वो अरेंज करना जी ठीका दूसरा अंदर एक आलूओं की बोरी पड़ी है न वो जिससे थोड़ी सी बद बू आ रही है जी उसे समोसरो टिक्कियों में डाल के खत्म करो अच्छा जी और सुनो दुकान का ध्यान रखना मैं जा रहा हूँ मेरी सेटिंग आई टीवी सीरिल की अजी अब यार आप फिगर ना करें बटीजा बहुत कल जड़ा थी आँ ने आगे हैं अब बहुत आपकी वेट होनी थी बेचो यार तुकान में खुआ रेंज करना था इसलिए थोड़ी देर होगी यार ये इस रेज जी हैं जिनका मैंने आपसे जिक्र किया था बड़ी खुश हुई ये आपसे मिलके ये बहुत अबने राइटर है 1964 में उन्हें काणी लिखी कबरिस्तान का चौकीदार वै क्या पापलर हुई काणी इनके अच्छा हाँ मैं उसी कहानी की बात कर रहा था जनाब के अंधेरी रात है बादल गरज रहें तेज हवाएं चल रही है शाएं शाएं और कबरिस्तान में चौकीदार पहरा दे रहा है जागते रहो मतलब कि मुर्दों को जगा रहा है नहीं जी वो अपनी ड्यूटी दे रहा है क्या डेफ था यार सीन में बास मैसे मुझे तो कुछ भी नहीं पता पर ये कह रहे हैं कि फिल्म हो या सीरियल राइटर बर्ड बैंड करता है अगर कानी बढ़िया हो तो सीरियल मार नहीं खा सकता है बिलकुल जी ये तो वही बात है एक बाद टिक्कियों का मसाला ठीक बंजे उसके बाद टिक्की थोड़ी कच्छी भी रहे है लोग खा जाते है वैसे आप किस तरह का सीरियल लिखवाना चाहते हैं जिनाब हम तो ठहरे जी बिसनसमैन हमें तो चार पैसे बचने चाहिए सीरियल चाहिए जैसा भी हो कहानी तो ये भी बहुत जबरदस्त है जुनाब कब्रिस्तान का चोकीदार लेकिन पास करवाना आपका काम है वह यार पास तो हम कराई लेंगे शायद आपको पता नहीं अपने लाके के MP है न प्यारे लाए जी अपने बास को बहुत अच्छी तरह जारते है फिर तो जी जीरिल पास ही बास है ओ बाई और कितनी देर लगेगी यार हमें दो गंटे होगे बैठे हुए देखिया अंदर उनके खास आपने बैठे हैं जैसे ही वो निकलेगे आपको मिलवा देंगे यह भाई हम भी कोई आम आदमी नहीं है चार सार पहले मैं और आपके एंपी साहब कठे जेल में थे अच्छा अच्छा तो आप भी अंदोलन में के साथ थे ने ने मैं तो अडल्ट्रेशन के चकर में अंदर हो गया था हमारी दुकान के आलू छोले खाके एक आदमी फूड्ट्रेशन के चकर में अंदर हुआ है यार मैं तो बातों बातों में शो कर रहा था कि एंपी साहब हमारे काफी नजदीक है हट यह भी को तरीक क्या आप अंदर जाए प्लीज नमस्कार जी नमस्तर जी हाजी फर्माईए मेरे खाल आपने हमें पहचाना नहीं चार सार पहले मैं आपके साथ जेल में खा जी अच्छा अच्छा मैं भी कहूँ आपका चेहरा कुछ देखा सा लगता है तो आप भी हमारे साथ अंदोलन में थे नहीं जी मैं तो अडिल्टरेशन के चकर अंदोलन में आपके साथ थे जी देश भक्ती सार भटी साथ तो आपकी बहुत प्रेज करते है जी जेल की बहुत बड़ी बड़ी बाते सनाते हैं आप हुकम करें मैं बनाता हूँ सार जी दरसल हम तो नों मिलके एक टीवी सीरियल बना रहे हैं आपको तो पता है आजकर टीवी सीरियल अप्रूब कराना बहुत मुश्कल है तो उसी सिल्स्निम में आपके पास आयते कि आप हमारी मदद करें थोड़ी देखिए अगर सीरियल अच्छा होगा तो वो जुरूर पास करेंगे आखिर टीवी वालों को भी तो अच्छे सीरियल की जुरूरत रहती है सर फिर भी अगर आप टेलीफून कर दें या हमें को चिठी दे रहें तो हमारा प्रोग्रम उन्हें और भी अच्छा लगेगा ठीक है भाई फिर आप ऐसा करें पी ए को अपना नाम और सीरियल की डिटेल्स लिखवा दें मैं चिठी लिख दूँगा आप कॉपी ले जाना शुकरिया जी चाल उठो सर ये एंपी साव ने खोद लिखवाई या जी प्रोपोजल क्या है आपकी सर ये एक बहुत सीरियस कहनी है बलके बहुत बड़ी ट्रेजडिय या जी सर ये इतनी सब्रतस ट्रेजडिय है कि बाहर हमने आपके चपड़ासी को सुनाई उसकी आँखों में भी आंसु आ गए सर वो तो उसे आइफली हो रहा है आँखों की बिमारी है उसे सॉरी सर हमने उसे जड़ा हाथ में लागी है लिख सारी आप लोग ट्रेजडिय क्यों बनाना चाहते हैं कॉमेडी क्यों नहीं बनाते हैं हम लोग कुछ अच्छी कॉमेडी बनवाना चाहते हैं लेकिन सर जो हमारा राइटर है वो ट्रेजडिय का मास्टर है सर वो सिवल हस्पिताल में पार्ट टैम पोस्ट मार्डम करता है सर वैसे तो एक अच्छी ट्रेजडिय बनाना भी आसान काम नहीं इस नौट एन इजी जॉब सर आप एक सीन मेजन करें कबरिस्तान का चौकीदार रामू पैरा दे के घर वापिस लोड़ता है उसे पता चलता है कि उसका कुता वाइरल फीवर से मर गया सर सदमे की वाजा से उसकी आवाज चली जाती है उसका दस साल का लड़का धनिया कुत्ते एक लाश पे हाथ रखके कसम खाता है कि मैं बढ़ा होके डॉक्टर बनूँगा अपने पिता जी का इलाज करूँगा अरे भाई दस साल का लड़का है कब वो बड़ा होगा कब उसकी नौकरी बहाल होगी सर एपिसोड भी तो तेरा है धीरे धीरे बड़ा होगा धीरे धीरे डॉक्टर बनेगा सर जी मुझे तो यकीन है कि ये सिरिल कोई नो कोई वाड जरूर ले जाएगा खैर आप अपनी डिटेल प्रपोजल और बजट ब्रेक अप समिट करवा दें फिर देखते हैं थैंक यू थैंक यू थैंक यू बटी साब नमस्कार नमस्कार रस्तोगी साहां कहा चला अलो इसली मैंने आपको देखा थी हाँ आप अफ तो प्रोडूसर बन गे होगा नही है कैसे कोई नया सिरिल देने आए नहीं यार मेरे इस कोमेडी सीरियल पर फिर अब्जेक्शन लगा दिये कैसी अब्जेक्शन आपने नकली हंसी भर तो दी थी हाँ भर तो दी थी लेकिन कई जगा घलत भरी गई मसलन एक जगा हीरो का एक्सिडेंट होता है डॉक्टर कहत आप फिकर ना करें एक बार सीरेल एप्रूव हो जाए हिरो इने खुछ फोन करें आपको हलो क्या ये मिस्टर भट्टी का घर है हाँ जी घर तो नहीं का है लेकिन प्लॉट मेरे पापा ने लेकर दिया था आप कौन बोल रही है मैं उनकी बीवी हूँ आप कौन है मेरा नाम अरती हे आपने कोई मिठाई का ओडर दिया था जी नहीं मुझे वैसे ही उनसे मिलना था वैसे ही वो घर पे नहीं है कोई बात नहीं मैं उनसे फ्रमिलोंगी डारेकशन की तो भट्टी साब आप बिल्कुल चिंचा मद की दिल ऐसा सीरियल II करूँमा इसा सीरियल डारेक्ट करूंगा कि एक एक अदमी ड्रो पड़ेगा तुर्वेदी साब जो हमारी कहानी आने ये कपरिस्तान का चौकी रार ये कुछ ज्यादाई सीरिस टैप कही है आप चिंता मत कीजिए मैंने से बढ़कर एक ट्राइड़ी डारेक्ट की हुई टूटते दिल, कहरे सकम, उदास राते ये सब मेरी डारेक्ट की हुई फिल्मे है तुर्वेदी जी तो ट्राइड़ी के किंग है अच्छा ये ही कह रहे थे बास, मुझे तो कुछ पता नहीं जणाब अपनी जिंद्गी तो खुदे ट्राइद की है तीन शादियां करवाई, तीनों भीवी छोड़ के भाग गई तीन नौकणियां की, तीनों बार निकाल दिया गया तीन फिल्में मनाई, तीनों फ्लप आप पिना में किसी अच्छे डिरेक्टर का नाम सुझेस्ट कर दें और नहीं, आपका सीरियल में डिरेक्ट करूँगा मेरे को किसी जोच्छी ने बता है कि तीन फिल्मों के बाद जो छोथा सीरियल में डिरेक्ट करूँगा उस मेरे को अवार्ड मिलेगा बस, जोच्छी के मताबक अवार्ड तो हमें भी मिलना है कि इस डिरेक्टर की वलकाजसना मिलना हो मैं तो कहता हूँ ड्रेक्शन का ठेका इसे दिए दू भाई यह तो गलत बात है आदे गंडे से मैं अपनी सास के चुग्ल्या कर रह ouaisो और तुने अपनी सास की तो वह नहीं सुना अरे यह तो लाइन ही ऐसी है, किसी का कोई भरोसा नहीं खुदा का शुक्र है कि यह हलवाई है कोई फिल्मी डिरेक्टर नहीं वन्ना मेरी तो शक करने की इतनी आदत है कि कोई लड़की इनके पास से भी गुजर जाए तो मुझे टेंशन हो जाती है अपने अखबार में इश्थार दिया था सेरिल की हिरोईं के लिए जी तिया था अब पूछ भी कुछ है तू पूछ यह नहीं बास मुझे तो कुछ भी नहीं बता आपका सेरिल पास हो गये पास तो होने ही था, MP साहब ने अपने इलाके के, MP साहब ने क्या करना था यह वो तो अपने मेरिट पर ही पास हो गया वेरी गुड बस लड़की तो स्मार्ट है लेकिन पता नहीं एक्टिंग कर सकेगी या नहीं यही तो पूचना है, तो इंट्रव कर, हम तेरे साह आँ है गवराथा क्यों और तो है ने, ने, गवराना घराल means, का भवाना है आपने पहले किसी सीरिल में काम किया है आपने इस से पहले कोई सीरिल बनाया है जी, है सीरिल भुषना दू नहीं बनाया हम खुद ही नहाते हैं एक एकफटा मैं सीरियल की बात कर रही हूँ सीरियल का तो आपको पता होगा जी हम तो पैली बार बना रहे हैं न अच्छा तो मैं चलती हूँ यह मेरा काड है इस मेरा एड्रेस और चैलिफू नंबर भी है आपको जुरूरत पड़े तो आप मुझे बुला लीजी तक थांक यू पाइ परशोतम यार यह दंदर अच्छा यार दस साल ओगे हरवाई का गाम करते हुए एक भी लड़की ने अपना अड्रेस नहीं दिया हाहा और अब हीरो इन पर हीरो ना पना अड्रेस देरी हाहा बास एक रोल मैं भी करूँगा परशोतम हाह तुझे तो कुछ भी नहीं पता उत्रवेदी साहा हाह हाह अभी अभी एक हीरो ना के गई है रुची सिंग अच्छी आर्टिस थी कुछ बातचीत हुई ओ चनाव हमने ऐसे स्वाल पुछे ऐसे स्वाल पुछे के घवरागी बिचानी की सोची होगी बड़े दांसु पर्डियूसर है हाह अब तो हमें इंट्रव्यों की बड़ी प्रैटिस होगी है हाह आर्थी नहीं आई आर्थी कौन आर्टिस्ट है मैंने उसे आपके घर का अड्रेस भी दिया था उमरवादिया यार मैंने तो अपनी बीबी को भी यह बटा आई नहीं के हम कोई सेरिल बना रहे हैं पर इसमें गभराने की क्या बात है और यार आप लोगों को नहीं पता मेरे घर का महौल कितना नौन कल्चरल है हाई मिस्टर भटी कर पे है अरे-अरे कहा चली जा रही हो कौन हो तुम आपने शायद मुझे पहचाना नहीं मैं आरती हूँ उस दिन मैंने आपको फोन भी किया था क्या काम है आपको भटी साब एक TV सेरियल बना रहे है न उसी सिल्सले में मुझे हनसे मिलना था देखिए आपको गलत फहमी हो रही है वो एक हलवाई है वो समोसे बनाते हैं जलेबिया बनाते हैं ना कि TV सेरियल लेकिन त्रिवेदी जी ने तो मुझे यही कहा था कि भट्टी साब एक सीरिल बना रहे हैं और आपका एड्रेस भी मुझे उन्हों नहीं दिया था वही त्रिवेदी न जिसकी तीन शादियां हुई हैं हाँ, बिल्कुल वही देखो लड़की, जिस रस्ते आई हो न उल्टे पाउं वापस हो जा देखे, आप मुझे गलाच समझ रही हैं मैं तो यहाँ हीरोईन बनने के लिए लेकिन मैं ठीक समझ रही हूँ, यह चुडेल देख रही हूँ बड़ी नाचुरेल चुडेल हैं और इसके बाल तो बिलकुल असली हैं इसके बाल इनकी एक पुरानी सहेली के हैं मेरे हाथ ज़रा चड़ गई थी अच्छा, तो मैं चलती हूँ बेहतरी भी इसी में है भाई आज बहुत था क्या मैं आप टीवी सीरियल बना रहे हैं? नहीं नहीं बना रहे? हाँ, लेकिन तुम्हें किस ने बताया? आर्ती ने कौन आर्ती? अच्छा, तो अब आर्ती का नहीं पता? वो आई थी यहां मुझे नहीं मालूम था, तुम मुझे इस तरह दोका दोगे प्रिटी, मैंने तुम्हें कौन सा दोका दिया? अच्छा, तुम्हें बताया होगा ना, कि तुम्हारी तीन तीन शादियां होंगी? न, न, उसकी सारी बाते साचनी होती मुझे सब पता है पहले तुम सीरियल बनाओगे, फिर फिल्म की हिरोईन से शादी कराओगे मैंने तुम्हें की सारी कहानी पढ़ लिया प्रिती, तुम्हेदी बिचारा तो पहले बड़ा दुखी आदमी है अच्छा, तो तुम्हेदी बिचारा लगने लगा मुझे नहीं पता, मैंने ये सीरियल बनाने दूगी लेकिन प्रिती, अब हमें सीरियल लॉट हो चुका है, हम काफी पैसा कर चुके हैं तो मैं के करूँ, कुछ ना कुछ तो करना बड़ेगा, सीरियल तो बनाना ही है ठीक है, लेकिन मेरी भी एक शार्त है क्या है, आपके सीरियल में कोई लड़की काम नहीं करेगी प्रिती, यह कैसे हो सकता है, हमारी स्टोरी में दो, तीन फीमेल क्रेक्टर्स है मुझे नहीं पता, लड़कों को विक बना के लड़कियां बना लेना लेकिन अगर मुझे पता चला किसी लड़की को लिया है, तो मैं हमेशे के लिए घर चोड़के चली जाओंगी यार नहीं, यह नहीं हो सकता, मैं हर तरह का कंप्रोमाइज करने को तीयार हूँ, पर हिरोईन करो लड़का, यह नहीं हो सकता ड्रेक्टर साब, आप हमारी मजबूरी समय नहीं कोशिश तो करें आप महेश को ट्राई तो करें, उसके घुंगराले बाल, मोटी आखें, थोड़ा मेकप बढ़िया हो जाएगा, किसी को नहीं पता चलेगा मैं मारा जाओंगा, मेरी पहले तीन फिल्मे फ्लॉप हो चुकी है, मैं आपके पाउं पढ़ता हूँ, अगर ये सीरियल फ्लॉप हो गया तो मैं कही का नहीं रूँगा मेरी कहानी का क्या होगा जुनाप, एस स्क्रिप्ट राइटर मेरा तो करियर ही खराब हो जाएगा यार आपको अपने कैरियर की पढ़िया, अगर मेरी बीवी ने मुझे तलाग दे दिया, मुझे शादी कौन करेगा, मेरी शादी पहली बड़ी मुश्किल सुईगी है हा भै, रोल मिलगे है आपको, यल्व शादी क庇न ऊर टुनाव लुकी रूवाल कर ले खर बाद के दियो कबरिस्तान का सीन रात और कुद्टि रो रहे हैं चौके लैख धिरा ठीकर आप दरघ घर रोकर दखाएं रहसल हो जाएगी तो पेरा धिन लाकिन अगर आप रोले हैं अब आफ रोड़े हैं तो सीन जादा पावर फुल मैंपस है क्योंटेक्स आपकी मर्जी है मुझे तो खुट रोना आ रहा है सर शोटते ही आ रहा है मिट्र बेदे जी आप डालेक्ट करेंगे आप ही करने मुझे तो कुछ समय नहीं आ रहा है तो मैं करता हूं आओ भी सारे चलें चलिए अब यह लमक यह बाद ऐसार्ट आप यहलें क्यों चले हैं कि यह ढूआ है और चाले चाले उप्रॉटम तुक्रें नहीं गुटरी सउक्त और किमरण एडि एक्षन § तो यहार अगर तुम छोखिदार के लढ़के हो μहोबबगत में कोई अमीर नहीं कोई गरीब नहीं मैं शादि करूँगी तो तुमसे वरना कुउए में कूटकर जान दे दूंगा ओ जान दे बड़िया बन गया? सर ये तो आपको टेली कास्ट के बाद ही पता चलेगा हाँ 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 सर इतनी जबरता स्ट्रेजडी है कि एक पर दिल रोप पड़ता है सर वेरी गुड सर हमें तो यकीन है कि इस ट्रेजडी को कोई न कोई अवार्ड जरूर मिलेगा इस साल का बहतरीन टीवी सीरियल जिसे देखके पेट में बल पड़ गए वो है कब्रिस्तान का चोकिदार और अब बंबाई की मशूर फिल्म अभिनेतरी नीना जी पडूसर साहबान को ट्रॉफी देंगी नीना जी और आप पडूसर साहब आप हमें बताएंगे कि आपने इतना अच्छा और इतना उम्धा कॉमडी सीरियल कैसे बना है पुर्शोतमा हाँ हमने तो अपने तरफ सरे ट्रेजडी बनाई थी सीरियल बनाने वाले क्या तेरे मन में समाई काहे को कॉमेडी बनाई तुने काहे को कॉमेडी बनाई सीरियल बनाने वाले क्या तेरे मन में समाई काहे को कॉमेडी बनाई तुने काहे को कॉमेडी बनाई का है को लिये तुने नकली से एक्टर काहां से ढूंडा तुने फ्लॉप डिरेक्टर का है बनाया तुने सिरियल का हलवा का है बनाया तुने सिरियल का हलवा किया है तुने प्राइम टाइम का मलबा गुप चुप तमाशा देखे वाहरे तेरी चतुराई काहे को कौमेगी बनाई तुने कर दोल देना देखे रहाँ कर दो नडियाता का लिए का हुआ लग जा लोगा हुआ अाँ कर दो ओर तर समय कि भीना खर अड़िक लमगार दोन रार जड़िका तो पर प्रत एंग हुआ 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 यचास